हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, आप सब के लिए मद्ध प्रिदेश की आनुसित जाती और अनुसित जन जाती की special class लेके आया हूं गाइस अब आपके लिए मैं UPSC मेंस के लिए रोज एक एक टॉपिक लेके आऊंगा साथ ही गाइस, आप मेरे इस नंबर पर जुड कर, टेलीग्राम वाले यह नंबर है, वाटसब मेरे जो यह नंबर अभी बेन हो गया है इसलिए वाटसब भी चालू हुआ तो है, तो आप टेलीग्राम पर मेरे गुरूपों में जुड़िए आप कुछ नहीं गुरूग्यान क्लासिस को साच कर लीजिए, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर इस लिंक से आप मेरे गुरूप में जुड़ें, यह टेलीग्राम फाइल को जुड़ें और प्राप्त करें, अपनी तेयारी स्टार्ट करें आनुसित जाती, आनुसित जाती जो नाम सबसे पहले साइमन का मिसन के द्वारा दिया गया लेकिं आनुसित जाती को सबसे पहले जो आदिवासी है किसने कहा, तो जैपाल और ठककर वावा ने ने आदिवासियों का मसिया कहके बुलाया मजुमदार एंड मदान आनुसित जाती बंदवर्व के नाम से दिया गांधी जी ने हरीजन सब्द जत्त डॉक्टर धुरिये ने इन्हें पिछड़ा हिंदू कहकर सम्मोधित किया बेरियर एल्विन की जो पुष्टक की दाव वेगा इसमें इन्हें अनुसित को जनजाती को हमने सैडूर ट्राइब के नाम से बताया गया है अगर है सभीधान में क्या प्राबदान है आर्टिकल 342 में है एस्टी के बारे में विश्टार पूर्बग बदाया गया है जबकि आर्टिकल 366 में एस्टी की परिवासा दी गई है यार्टिकल आनुसित जनजाती की परिवासा राइट आंगे बढ़ते हैं आर्टिकल 366 के सेक्शन 25 में ये डेफिनीशन है आर्टिकल 331 में एस्टी के लिए लोकसवा सीट का आरच्छन बताया है और इसमें जो है स्टी की सीटें देखी जाएं तो मर्द पर जेस में स्टी सीटो की संक्या है वह कितनी है शार है तो आप चलती है अपानेम्सट अरटिकल 338 में स्टी के आयोग के बारे में बताया गया है जबकि आर्टिकल 15 के चार्च में SCST के लिए सिच्छा छित्र में आरच्छण है 16 के चार्च में सरकारी नौकरी में आरच्छण है जबकि 16 के चार्च के 1st में SCST को प्रमोशन दिया गया है फिर 17 का छुवा छूत पती बंदिद है आवे सिविल राइट्स एक्ष 1955 इसकी तहत हमने इन्हें जो सजा इस एक्ट को और प्रभाव सारी 1989 में इसके लिए हमने SCST एक्ट को पारित किया राइट गाईज चलते हैं अपना आँगे अब बन सरच्छ अधीनियम का वाया 1980 में बन एक्ट का वाया 1927 में बन सरच्छ संतोधन अधीनियम का वाया है यह 2006 में आया इसके तहर बन से प्राप्त होने वाले सभी उत्पादों पर जन जाती का अधिकार रहेगा आप चलते हैं अपना ST का क्या स्ट्रक्चर है मर्द प्रदेश में देखें तो मर्द प्रदेश में ST की जो संक्या है 1.53 करोर है और हमारा राज देश में सबसे जारा ST रहता है 21 परसेंट हमारे पास जन जाती है प्रदेश में सबसे जारा ST की संक्या कहा पाई जाती है तो इसका अंसर रखोगे मर्द प्रदेश देश में सबसे जारा percentage wise देखें ST तो 14 प्रतिस्त हमारे यहां है percentage की आधार पर देखें तो हमारा जो इस्टान है तेरवे नम्मर पर नहीं है and日 पर्सटेज़ कितना है हमारे पास 13 वा Maadbides Rs. KI Sounds कि आद्थार पर रम कितने हैं पहले नम्मर पर है नम्मर पर रैड़ अब गैस चलते हैं सबसे जारा जंसक्या एस्टी वाला जिला तो गैस ये यू संबॉल यह करें धार, बढ़वानी, अलीराजपूर और जहावुगा पर सबसे कम में भिंड, मुरेना और दतिया अब गईज देखते हैं परसेंटेज में सबसे ज़ादा तो अलीराजपूर में सबसे ज़ादा देन जहावुगा में देन बढ़वानी में सबसे कम भेंड़, देंदतिया और फिर मुरेना में हैं आप चलते हैं सबसे ज़्यादा दस्किय बृद्धी किसने की तुबु है उमरिया कामी का हुई अली राजपुर में सच्छता दर क्या है बाला घाट में काम कहां पर है अली राजपुर में बीपी मंडल ने कितना आरच्छता की है वो समझ लीजिए तो 7.5% सच्छता है सच्छता है 15.5% और वी सीकुल दिया है 27% आरच्छता है जबकि जनरल को जो इसमें आरच्छता है वो 10% एड और हो जाता है अब बातमान में दिया गया है इसको ठीक है राज में 20% स्ट को 16% स्ट को 14% और वी सीको दिया है अब चलते हैं गाईस स्ट की कुल जनसेंग्या कितनी है यह हमारा पुस्सन है स्ट कुल जनसेंग्या 2.13 कडोर सबसे जार साच्छर वाला एसी जिला अगर कोई है तो वो बाला घाट है विदेश में एसी की सीट है कितनी है 15.13 तीन परसेंट है सबसे जार एसी वाले जिले जो हैं इंदौर, उजेन, सागर, एंड रतिया हैं जबकि परसेंटीज में उजेन, सागर, एंड रतिया हैं अब एसी में सबसे कम तो जाबुआ, अलिराजपोर, मंडला, दिन्डोरी सबसे परसेंटेज वाइस कमी कहा है जाबुआ, अलिराजपोर, दिन्डोरी, एंड मंडला सबसे बड़ी जाती कौन सी है, सबसे जाला चमार है, फिर खटेज, फिर भंगी, और बेड़ी असमाज ये बजारों में नाचगान और बैसिया व्रति होती है, उसमें ये अपने लिप्त पाई जाते हैं जाबुआ योजना इनको बिना व्याज के लौन दिया जाता है इस योजना में क्या है? बिना व्याज के लौन दिया जाता है आप सेलते हैं गाइस आँगे भीमराव अम्बेडकर को एसिस का समास सुधारत मसिया और पिताहमा के नान से जानते हैं 26 सितंबर 1932 को पूर्णा पैक्ट समझोता लागो गुआ जिसमें गांदी और भीमराव मेडकर की प्रितक निर्वाचन की मांग को सिरकार किया गया अब है काका कालेकर काका कालेयर को जो है हम OBC का मसिया खेते हैं नेके जन जाती है हमारी मद्विद्दीश की सबसे बड़ी जन जाती भील के बारे में हम पढ़ने बाले हैं गाईस तो भील की उत्पत्ती संस्कित भासा के विलूवर सब्द से हुई है इस सब्द का मीनिंग होता है धनुस विद्या में निपोन वित्ती और इसकी जो संक्या है महरास्ट, MP, गुजरात में पाई जाती हैं MP में पश्मी, मात्यपिदीश में सबसे जारा है उपजादी को यार किसे लगते हैं भीवी, बपरवे, भील, भीलाला इसकी सबसे बड़ी उपजाती है बासे बरितास, पासे पतालिया, रासे रतियास और बेसे बरेला है इनके रहेंसेन क्या होता है? पुरुष, धोती, कुर्ता और बंडी पहनते हैं जबकि महिलाएं धोती, चांदी, गलेट, आगुशन, गोधना, गुदबाना सबसे प्रिये है धार्मिक्ता में देपदा, राजापंता और हिंदू डेवी देपदा की ये पूजा करते हैं खानपान में मक्के की रबडी और जो और ताडी इन में विभाव में देखे तो विदवा विभा, सेवा विभा और हमारा क्या है अपार्ण विभा और मंगनी पाए जाता है जबकि इनका जो फेस्टिवल होता है, भगोरिया होता है, जो इनका प्रेम पढ़ने पर्व है ये जो पर्व है, पूली से साथ दिन पहले आयोजित होता है, और इसमें गुलालिया का आयोजन किया जाता है पहले दो दिन, इसमें क्या होता है, लड़का और लड़की अगर दूसरे को गुलाल लगा देते हैं, तो उनकी साधी कर दी जाती है, फिर है गोल गदेडो को लेकर भागना होता है, अगर नई पकड़े जाने की तिसाम में हम उनकी साधी आपस में कर दी जाती है, आज चलते हैं अपन अंगे, उजाड़े, इसमें अपना मेला समाप्त हो जाता है, और हम क्या होता है, अपने पनी जो में बस्तूर होती है, उसको पर्चिस करते है और अलग हो जाते हैं राइड रिमिला समाप्त हो जाता है अब दो याठ हरा में ये धार अली राजपूर और छहाबवत तीन जगे आयोजित हुआ और चोंती सिस्तानों पर ये लगा था फिर जलते हैं आवाज क्रम में बने मकानों को भीलो के नम कू कहते हैं और घास पास से बने मकानों होते हैं पंद्रा से अधिक समूव जो होता है मकानों का उसे हम फाल्या कहते हैं अगर हम दांस देखें तो ये तोड़ा, पड़वा, कहरवा और दांगलानेत करते हैं बोली देखें तो भीली तड़वी भील जो है इसलाम धरम को followers होते हैं और तनुप मिनाज और सनकी होते हैं अब भज्जु स्याम जी एक चित्रकार है इन्हें पदम स्री अबार्टोया सत्रा में मिलाता है मामा बल्मरेस और दयाल जो है एक समाज सुधारक और भी समाज के जनक भी इन्हें को कहा जाता है बत्तो भाई भीली गुडिया सिल्फ बनाने के लिए पिसिद है भूरी भाई चित्रकार देवी अहिल्या भाई और इन्हें स्विकर सम्मान दिया गया था फेमा फालिया चित्रकार है । पिथोरा चित्र को उसे लिख विंदर केते हैं तंट्या भील क्रानतिकारी है इनकी समाधी जो है खर्वन डिस्टिक में बने हुई है मत्रविडिस सरकार ने तंट्या भील पुरुष्का 2008 में दिया था क्रांति आली भूरिया राजनी तक हैं ये सांसा रह चुके हैं रतलाम और जहाववा से इनकी क्रशी की पतिती जो है चिमता क्रणातु है राइट गईज तो चलते हैं आपने आँगे अंगली जन जाती और ले लेते हैं कि ये टॉपिक बड़ा हो जाएगा हम इसका सेकंड पार्ट कर बठाएंगे राइट तो जिनने गुरुगैंग क्लासिस के यूटूब चैनल को लाइक नहीं किया बेल बटन में दवाया है तो सबसे पहले वो दबा लेजिए जिससे आपको कल के नोट्स और वीडियो मिल पाए समय से पहले भारत की सबसे बड़ी जन जाती कौन सी है गौंड है अब आते हैं हम कौंड कौंड होते हैं जो परवतों पर रहने वाले लोग को हम क्या बोलते हैं कौंड छेत तामिल नारू जो छेत रिंका देख रहे हैं हम तो नर्मदा सोन घाटी इसके उत्तर अच्छे में यह सबसे जाए इसको 36 जारकंड में भी मिलती है इनकी उपजाती राइट तो बेफसाय के आधार पे एक लाइन से आतर से ओजा का सोपान ओजा का मतलब तांत्रिक क्रियाए करने वाड़ा वेक्ती आख से हैं हमारा अगरिया यह अपने आपको कहते हैं आख से हैं मुत्पन सबसे पहले धाटू खोजी इनने लोहा और आय भड़ास बड़ई का काम करने वाला व्यक्ति पास से हैं परधान ऑन्य पन्दिताई गरणे व्यक्ति नास से नगाची नगरों में नित्चने वाला व्यक्ति आवास के आदार पर देखें धुर्गोण, राजगोण और मुडिया होती है जो 36 गड़े में पाई जाती है देवता कि अगबाय दूला देव थाको देव और सिवाजी इनके देवता होते हैं यूबा गरे देखें तो इनका घुटूल है घुटूल वो होता है जिसमें लड़का गड़की आपस में जंगल में में सकते हैं अपने विच्छार बे मस कर सकते हैं तो यह काफी अच्छी से या रहना और यह exam के points और युटसे काफी बात पूछा गया है तो इसको अच्छी से याध कर लीजिए क्योंकि exam आपका होने बाला है तो exam में यह points आप से जरूर ज़रूर भोग पूर सकता है आप चलते हैं मेला प्रथा इनमें दूर लुटावा की है जिसमें लड़का लड़की के मामा जो मामा बुवा के लड़का लड़की होते हैं अपस में साधी कर लेते हैं इसमें लमजाना विवा पाए जाता है जिसमें अगर साधी होती है तोसे हम अपारण विवा या सेवा विवा भी बोलते हैं गोत्र, सगोत्र विवा बरजित है राइट क्या रहोगे सगोत्र जो विवा है वो क्याते हैं बरजित है इनके में जो आपको यह अच्छे से याद करना है इनमें सगोत्र विवा क्या होता है बरजित है और exam के point of view से ये काफी पूछा भी जाता है आप चलते हैं गाइस आंगे बढ़ते हैं और ये है इसमें मेला मेला इनका क्या है मड़ई है जिसमें पान और तमाग को बाट कर जीवर साती का चैन किया जाता है लाओ काज क्या है जिसमें सुगर की पूजा होती है अब क्या है हमारे पास बंगपंती नवाकानी विद्री और मेगनाद गाइस इसके आंगे का लेक्चर जो हमारे दूसरा लेक्चर होता है वोसमें बागी सभी जन जाती पढ़ेंगे और जो मेरी हैं निटन नूर्स है उसके आधार पे पढ़ाओंगा पूरी चित्रात्मक डंस से आपको जन जाती पढ़ाने वाला हूं तो गाइस जाएगे गा नहीं हम एक एक जन जाती कल पढ़ेंगे इसके आंगे का भाग अनकेडमी पर आप मुझे जोइन करें बहां पर भी आप सब के लिए बेस से वेस्ट लेक्चर उपलब